नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम जानेंगे कि हम किस प्रकार UTS app से लोकल ट्रेन का टिकट बुक कर सकते हैं। सबसे पहले हमें UTS app को डाउनलोड कर देना है। ये देखिए UTS app मैंने डाल दिया है, सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद आप देखेंगे UTS आ गया है और हम इसको इंस्टॉल कर लेंगे। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है, ये अपडेट बोल रहा है इसलिए हमने अपडेट कर लिया है। अपडेट होने के बाद आप देख सकते हैं तेज़ी से ये अपडेट होना शुरू हो गया है। और इसी तरह जब आप पहली बार इंस्टॉल करेंगे इसी तरह इंस्टॉल होगा। UTS app आपको एंड्रॉयड और iOS दोनों पर मिल जाएगी। अब हमने इस ऐप को खोल लिया है और आप देख सकते हैं जब आप खोलते हैं इसका इस तरीके का इंटरफेस आता है। इसके बाद आपको सबसे पहले लॉगिन कर लेना है। अगर आप पहली बार इस ऐप को यूज़ कर रहे हैं तो आपको रजिस्टर के ऊपर क्लिक करना होगा। चूँकि दोस्तों हमने ऑलरेडी रजिस्टर कर लिया है इसलिए हम सीधा लॉगिन कर रहे हैं। अपना पासवर्ड डालकर, OTP डालकर भी आप लॉगिन कर सकते हैं। अब ये हमारी लोकेशन देख रहा है। आपको इस टिकट को बुक करते वक्त एक चीज़ का ध्यान रखना है, आप रेलवे स्टेशन से कम से कम 100 मीटर दूर होने चाहिए। जब आप टिकट बुक करेंगे तो ये आपसे पूछेगा पेपरलेस और बुक एंड प्रिंट, तो आपको जिस हिसाब से टिकट बुक करना है उसी मोड में आपको टिकट का प्रिंट आउट लेना होगा या फिर अपने ऐप में टिकट को शो करना होगा। वो मैं आपको आगे दिखा दूँगा किस तरीके से। चलिए अब आपको लाइव टिकट बुक करके दिखाते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं बीच में आपको नॉर्मल बुकिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसमें आपको बुक एंड ट्रैवल पेपरलेस के ऊपर क्लिक कर देना है। इस तरीके से जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह ऑप्शन खुल जाएगा। आपको डिपार्ट फ्रॉम गोइंग टू इसको भर देना है। तो डिपार्ट फ्रॉम हमारा वडाला रोड और गोइंग टू हम डाल देते हैं GTB Nagar, Guru Tegh Bahadur Nagar. अब हम क्लिक कर देंगे गेट फेयर के ऊपर। जैसे आप गेट फेयर के ऊपर क्लिक करेंगे इस तरीके से हमारे सामने पूरी डिटेल आ जाएंगी। अब आपको बुक टिकट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप बुक टिकट के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने आ जाएगा फिर 5 रुपये। अगर किस तरह पेमेंट करना चाहते हैं तो हम अदर पेमेंट के थ्रू यानी कि गूगल पे के थ्रू करना चाहते हैं, इसलिए हमने अदर पेमेंट के ऊपर क्लिक कर दिया है। ये थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लेगा और फिर आप देख सकते हैं बुकिंग is in process, तो बुकिंग हमारी प्रोसेस में आ गई है और ये थोड़ा सा कर्सर घूम के टाइम लेगा। अब आपके सामने ऑप्शन खुल गया है, आप किस तरह पेमेंट करना चाहते हैं, क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हैं, यूपीआई पेमेंट करना चाहते हैं। तो हमने यूपीआई और क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया और फिर पे के ऊपर क्लिक कर दिया। इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज खुलना शुरू हो गया और अब आप अपना यूपीआई मोड सेलेक्ट कर लेंगे जिस तरह पेमेंट करना चाहते हैं। हम दोस्तों यूपीआई सेलेक्ट कर रहे हैं क्योंकि यूपीआई से पेमेंट करना काफ़ी आसान होता है। जैसे ही आप यूपीआई के ऊपर क्लिक करते हैं आपके सामने दो ऑप्शन खुल जाते हैं, यूपीआई ऐप से पेमेंट करना है, यूपीआई आईडी से पेमेंट करना है। तो हम यूपीआई आईडी से पेमेंट कर देंगे और अब हम अपनी यूपीआई आईडी डाल रहे हैं पेमेंट करने के लिए।
जैसे ही आप UPI ID डाल देंगे, आपको प्रोसेस रेट्स 5 रुपीज़ के ऊपर क्लिक कर देना है और आप देखेंगे प्रोसेसिंग your payment. और अब हमें अपने UPI app के ऊपर जाना है, गूगल पे के ऊपर, और वहाँ देख लेना है। वहाँ ये हमसे कंफर्मेशन मांगेगा कि भैया आपने 5 रुपये डाले हैं, और फिर आपको अपना कोड डाल देना है और आपका पेमेंट डन हो जाएगा। हमने अपने गूगल पे ऐप पर इस पेमेंट को प्रोसेस कर दिया है और प्रोसेस करने के बाद आपके सामने इस तरीके से मैसेज आ जाएगा, your ticket is booked successfully. साथ ही आपको दिखाई देगा ticket information, journey should commence within 1 hour, no print out is required, no cancellation is allowed, IR recovers average 36% of cost on suburban trains. तो आपको ओके कर देना है। अब ये पूछ रहा है कि आप इस रूट को परमानेंट चाहते हैं ऐड करना, तो हमने ओके कर दिया है। अब आप बैक करके ऐप के होम स्क्रीन पर आ जाएंगे और आपको यहाँ पर दिख रहा होगा 100 टिकट का ऑप्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने आपका टिकट इस तरह खुलकर आ जाएगा। ये देखिए, टिकट चेकिंग के वक्त आपको इसी तरह अपना टिकट दिखा देना है। अगर आप मंथली पास बनाना चाहते हैं उसके लिए आपको सबसे ऊपर टॉप में दिख रहा होगा सीजन टिकट, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह ऑप्शन आ जाएगा, book and travel paperless, book and print paper. तो दोस्तों हम करेंगे बुक एंड ट्रैवल पेपरलेस। यहाँ आपको जिस स्टेशन के बीच अपना मंथली पास बनाना है उन स्टेशनों को डाल देना है। स्टेशन की डिटेल डालने के बाद ये पूछ रहा है कि भैया आपको एक लाइन से जाना है, दो लाइन से जाना है। आप अपनी चॉइस के हिसाब से रूट सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद जो भी आपको अच्छा लगता है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप उस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, जैसे हमने सबसे नीचे वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया है, आपके सामने इस तरीके से पेज खुल जाएगा। इसमें आपको अपनी डिटेल भर देनी है। डिटेल भरने के बाद आपके सामने इस तरह गेट फेयर का ऑप्शन आ जाएगा। गेट फेयर के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद पेमेंट ऑप्शन, जैसे हमने पहले किया था उस तरीके से दोस्तों हम पेमेंट कर देंगे। यहाँ पर पेमेंट कॉस्ट आ रही है टोटल 250 रुपये। तो अब गूगल पे से इन 250 रुपये को पे कर देंगे और फिर हमारा सीज़न टिकट बुक हो जाएगा। दोस्तों ये था आसान तरीका UTS app से टिकट बुक करने का और मंथली पास बनाने का। उम्मीद करता हूँ मेरा वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। इसी के साथ अपने इस वीडियो को विराम देता हूँ दोस्तों। Bye bye, take care, have a nice day, जय हिंद।